Hello everyone, welcome to my channel AV Ayurveda. आज हम मातृ स्तन्य की बात करेंगे। कौमारभृत्य में ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूछा भी जाता है क्वेश्चन। तो पहले हम इसका मॉडर्न टॉपिक पढ़ेंगे, ब्रेस्ट फीडिंग और फिर एंड breast milk के बारे में। तो ब्रेस्ट फीडिंग क्या होता है? breast milk जो होता है एक आइडल फूड होता है फॉर अ न्यूनेट। जो अभी पैदा हुआ बच्चा है उसके लिए breast milk जो होता है एक आइडल फूड की तरह है, उसके लिए कंप्लीट फूड है वो। ये मदर की तरफ से एक बेस्टेस्ट गिफ्ट है उसके बेबी के लिए। और इसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जितने कि चाहिए होते हैं बच्चे की नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। और मदर को, बेबी को एटलीस्ट फर्स्ट सिक्स मंथ तक after delivery of the baby उसको मिल्क फीड कराना है। और इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, इससे बेबी को भी फ़ायदा होता है, मदर को भी फ़ायदा होता है। तो ये सब हो गया इसका इंट्रोडक्शन पार्ट। अब नाउ हम पहुंचते हैं benefits of breast milk. अब breast milk के बेनिफिट्स क्या होते हैं, तो breast milk में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं और उनके क्या बेनिफिट्स हैं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो nutritional superiority, nutritional superiority, nutrition क्या-क्या वर्क करते हैं मिल्क में, जो न्यूट्रिशंस होते हैं वो क्या प्रॉफिट बच्चे को देते हैं, वो सारा यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हम। Contains all the nutrients of nutrients a baby need for a normal growth and development in a optimal proportion. सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जितने बेबी को नीड होती है, एक ऑप्टिमल प्रोपोर्शन में होते हैं, उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए जितने भी न्यूट्रिशन ज़रूरी हैं वो सारे होते हैं। और ये ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं जो ईजिली डाइजेस्ट हो सकें और बॉडी में एब्जॉर्ब हो सकें बच्चे के। और उसके बाद आता है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स के फॉर्म में जो होता है मिल्क में सबसे ज़्यादा लैक्टोज़ पाया जाता है। लैक्टोज़ जो होता है हाई होता है और लैक्टोज़ क्या करता है, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। Enhance the growth of lactobacilli, lactobacilli को ग्रोथ कराने में भी हेल्प करता है। एंड ये जो होते हैं गुड इंटेस्टाइनल बैक्टीरिया होते हैं, तो इंटेस्टाइनल फ्लोरा को मेंटेन करने का काम करता है। प्रोटीन क्या करता है, प्रोटीन जो होता है एनिमल मिल्क के कंपैरिजन जो होता है ह्यूमन मिल्क में कम होता है, प्रोटीन की अमाउंट कम होती है। और most of the protein is in the form of lacto albumin और लैक्टोग्लोबुलिन, ईजिली डाइजेस्टेड। ज़्यादातर जो हमारे ह्यूमन मिल्क में जो प्रोटीन होता है वो लैक्ट एल्बुमिन और लैक्ट लैक्टोग्लोबुलिन के फॉर्म में होता है, जो कि ईजिली डाइजेस्ट हो सके। फिर दे रखा है human milk contain amino acid necessary for neuro transmission and neuro and it lack in the cow and formula. तो इन्होंने कह दिया ह्यूमन मिल्क में क्या होता है, अमाइनो एसिड्स होते हैं। अमाइनो एसिड्स किसके लिए काम करते हैं, न्यूरो ट्रांसमिशन का काम करते हैं, इम्पल्स भेजने में हेल्प करते हैं, ब्रेन के डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं और न्यूरो मॉड्यूलेशन का काम करते हैं। और it lack the cow milk, मतलब ये किसमें का नहीं मिलते, ये हमारे काउ और फार्मूला फीड में नहीं मिलते हैं। जो हम बच्चों को पाउडर वाला दूध पिलाते हैं उसमें भी प्रोटीन नहीं होता है, ह्यूमन मिल्क में ही अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं। फिर आ गया फैट्स। फैट्स जो होते हैं breast milk में फैट जो होते हैं रिच होता है, वो भी किसकी फॉर्म में होता है, पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड के फॉर्म में फैट होता है। Necessary for the myelination of the nervous system. Nervous system के माइलिनेशन के लिए जो होता है फैट नेसेसरी होता है। जो माइलिन शीट्स होती हैं न्यूरॉन्स के ऊपर, उनको मेंटेन करने का काम फैट करता है। और क्या करता है ये, contain omega four two and six fatty acid. जो मदर का मिल्क होता है उसमें टू और सिक्स फैटी एसिड जो होती है वो प्रेजेंट होती है, जो कि किसके लिए इंपॉर्टेंट होती है, एक तो प्रोस्टाग्लैंडिन के फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट होती है और कोलेस्ट्रॉल के फॉर्मेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट होती है। फिर दे रखा vitamins and minerals. The quantity and the viability is sufficient of vitamins and the minerals. जितनी क्वांटिटी चाहिए, जितनी अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, उतने क्वांटिटी और अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग विटामिन्स और मिनरल्स मिल्क में होते हैं। फिर दे रखा है वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट्स। वाटर क्या हो, वाटर का कंटेंट क्या होता है, एटी एट परसेंट जो होता है मदर के मिल्क में वाटर होता है। इस बच्चे मतलब बच्चे को जब तक वो मिल्क फीड करा रही है, अगर प्रॉपरली मदर मिल्क फीड करा रही है तो बच्चे को एडिशनल वाटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसे किसी भी तरीके का पानी बाहर से नहीं दिया जाए तब भी वो मतलब मिल्क पे रह सकता है। फिर दे रखा है इम्यूनोलॉजिकल सुपीरियरिटी। अब इम्यूनोलॉजिकली ये क्या वर्क करता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं दूध में, तो breast milk contain a number of protective factors. Protective factors जो होते हैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में होते हैं मिल्क में। इसमें आई जी ए होता है, मैक्रोफेजेस होते हैं, लिम्फोसाइट्स होते हैं, लैक्टिफेरिन्स होते हैं, लाइसोजाइम्स होते हैं और बाकी अदर जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स और ये इम्यूनिटी बूस्टर जो भी इम्यूनाइजेशन में हेल्प करने के लिए होते हैं वो सब होते हैं दूध एक मदर के मिल्क में। Breast feed baby is fourteen times less likely to die of diarrhoea and almost four times less likely to die of respiratory infection. हमारे इंडिया में मोस्टली बच्चे डायरिया के वजह से मर जाते हैं। तो अगर जो मदर अपना breast milk कराती हैं, breast milk फीड कराती हैं, उनके केस में बेबीज़ के डायरिया से डेथ होने के चांसेस जो होते हैं फोर्टीन परसेंट कम होते हैं। इसीलिए डॉक्टर हमेशा रिकमेंड करता है मदर को कि आप ब्रेस्ट फीड कराएं बजाय काउ मिल्क के, बफेलो मिल्क के या फार्मूला फीड के।
और इस ये breast milk जो होता है वो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी कॉज नहीं होने देता है। तो फोर टाइम्स जो डेथ होती है वो कम हो जाती है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन नहीं होता है बेबी में। अब दे रखा है प्रोटेक्शन अगेंस्ट अदर इलनेस। अब अदर इलनेस से क्या प्रोटेक्शन करता है? The breast feed babies have low risk of allergy, ear infection and orthodontia. मतलब कि जो बेबी पैदा हुआ है उसको ब्रेस्ट फीड कराएंगे तो उससे क्या होगा, उसकी रिस्क कम हो जाएगी कि उसको कौन कौन से इन्फेक्शंस नहीं होंगे, उसको आगे चल के एलर्जी नहीं होगी, वो जल्दी जल्दी बीमार नहीं होगा, उसको ईयर इन्फेक्शंस नहीं होंगे, दांतों का कोई इन्फेक्शन नहीं होगा क्योंकि दूध में कैल्शियम होता है, कैल्शियम भरपूर मात्रा में मिलेगा तो क्या होगा, उसको ये सारी डिसीजेस होने के चांसेस कम हो जाते हैं। Low risk of diabetes, heart disease and lymphoma in the later life. आज जैसे वो बड़ा होगा तो इन चीज़ों की रिस्क भी कम हो जाएगी, डायबिटीज़ होने के चांसेस कम हो जाएंगे, हार्ट डिसीज़ होने के चांसेस कम हो जाएंगे, लिम्फोमा होने के चांसेस कम हो जाएंगे। फिर आया मेंटल ग्रोथ। मेंटल ग्रोथ में देखें तो better bond to the to their mother. <clears throat> Baby का एक अच्छा बॉन्ड बनता है मदर से, एक एक इमोशंस क्रिएट हो जाते हैं मदर और बेबी के बीच में। उसके बाद दे रखा higher I Q than those who were given other form of milk. जो मदर ब्रेस्ट फीड कराती है उसके बेबी का I Q level ज़्यादा होगा अदर देन those mother जो फार्मूला फीड कराएं या काउ मिल्क फीड कराएं या फिर बफेलो मिल्क फीड कराएं, उनके कंपैरिजन जो मदर breast milk फीड कराती है उनके बच्चों का I Q level भी ज़्यादा होता है। बेनिफिट्स टू the mother. अब मदर को भी बेनिफिट्स होते हैं, अभी तक तो बच्चे को हो रहे थे, अब मदर को भी बेनिफिट्स होते हैं। हेल्प यूट्राइन इन्वॉल्यूशन, मतलब यूट्रस अपनी पोजीशन में आ जाता है, अपने अपने कैविटी में आ जाता है, जहाँ वो होता है वहाँ आ जाता है, क्योंकि यूट जब बेबी यूट्रस में होता है तो उसको जो यूट्रस होता है वो एब्डोमिनल ऑर्गन बन गया होता है, पर अब यूट्रस जो होता है हमारा पेल्विक ऑर्गन होता है, तो वो जब डिलीवरी हो जाती है तो धीरे धीरे अपनी पेल्विक कैविटी में आना शुरू हो जाता है। तो वो किसकी वजह से आता है? ब्रेस्ट फीड कराएगी तो आराम से जल्दी से आ जाएगा। Reducing chance of PPH, postpartum haemorrhage होने के चांसेस भी ब्रेस्ट फीड मदर में कम होते हैं। Provide protection due to lactational amenorrhoea, amenorrhoea हो जाएगी, लैक्टेशनल एमेनोरिया हो जाएगी, मदर को मेंसेस नहीं होंगे जब तक कि वो बच्चे को फीड कराएगी, तो इसी टाइम पे वो कंसीव भी नहीं करेगी अदर बेबी। सिक्स मंथ्स तक एटलीस्ट वो एक कॉन्ट्रासेप्टिव का काम करेगा। फिर दे रखा है most convenient and time saving, और मोस्ट कन्वीनियंट और टाइम सेविंग है ये, क्योंकि ना ही मदर को बॉटल धुलनी है, ना ही मदर को दूध गर्म करना है, ना ही उसमें चीनी घोलनी है, वो रेडी टू ईट वाला फार्मूला हो गया ये, तो पिला देना है, टाइम सेविंग है बिल्कुल।
Reduce risk of cancer of breast and ovary. अगर मदर ब्रेस्ट फीड कराएगी तो उसको कैंसर होने के चांसेस कम होते हैं, ब्रेस्ट कैंसर नहीं होगा उसको, ओवेरियन कैंसर नहीं होगा। Shedding extra weight that mother has gain during pregnancy. जो प्रेगनेंसी के टाइम पे मदर ने वेट गेन कर लिया था वो उसका शेड ऑफ हो जाएगा, कम होना शुरू हो जाएगा। अदर में क्या आएगा कि breast milk contain number of growth factors, enzymes and hormones. फिर दे रखा है physiology of breast feeding. Breast feeding की फिजियोलॉजी क्या होगी, तो इसमें दो रिफ्लेक्सेस होती हैं, एक प्रोले-, प्रोलैक्टिन रिफ्लेक्स होती है, एक ऑक्सीटोसिन रिफ्लेक्स होती है। ये दोनों रिफ्लेक्सेस जो होती हैं जो मदर के अंदर होती हैं, और जो बेबी के अंदर रिफ्लेक्सेस होती हैं वो रूटिंग रिफ्लेक्स होती है और सकिंग रिफ्लेक्स होती है। फिर क्या है प्रोलैक्टिन रिफ्लेक्स। प्रोलैक्टिन रिफ्लेक्स को ही हम बोलते हैं milk secretion reflection reflex. Milk secretion reflex बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे ही बेबी मदर के निप्पल को सक करता है वैसे ही नर्व एंडिंग्स जो होती है निप्पल पे वो इम्पल्स कैरी करती हैं। इम्पल्स कैरी करके कहाँ जाती है, एंटीरियर पिट्यूटरी में जाती हैं। एंटीरियर पिट्यूटरी क्या करता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन को सिक्रीट करता है। प्रोलैक्टिन हार्मोन सिक्रीट होता है तो वो किस पे एक्ट करता है जाके है, जो ब्रेस्ट में एल्वियोलर ग्लैंड्स होते हैं उन पे जाके वर्क करता है, और वहाँ से क्या होता है, मिल्क का सिक्रीशन जो होता है उसके लिए स्टिमुलस होता है और मिल्क सिक्रीट होना स्टार्ट हो जाता है। अब इस प्रोलैक्टिन रिफ्लेक्स में इंपॉर्टेंट चीज़ जानने के लिए क्या है, न, जितना ज़्यादा बेबी मिल्क को सिक्रीट करेगा, जितना ज़्यादा ब्रेस्ट को सक करेगा, सॉरी जितना ज़्यादा बेबी ब्रेस्ट को सक करेगा उतना ही ज़्यादा मिल्क सिक्रीट होगा, ठीक है। और prolactin is produce during night time, तो breast feeding during night time is very important. रात के टाइम पे अगर मदर ब्रेस्ट फीड कराती है तो रात के टाइम पे मदर का मिल्क ज़्यादा से ज़्यादा निकलेगा और रिफ्लेक्स भी मेंटेन रहेगी। ऑक्सीटोसिन रिफ्लेक्स, ऑक्सीटोसिन रिफ्लेक्स में क्या होगा, produced by the posterior pituitary. Posterior pituitary का हार्मोन है ऑक्सीटोसिन, वहाँ से प्रोड्यूस्ड होता है। Responsible for ejection of the milk from gland into lactiferous sinus. Lactiferous sinus में होता है, जाके वर्क करता है, ठीक है। उसके बाद देता है कि कैसे प्रोड्यूस होगा, अगर मदर बच्चे के बारे में सोचेगी, उसको देखेगी, उसका साउंड सुनेगी तो उसके, या फिर बेबी उसको निप्पल को सक करेगा तो क्या होगा, स्टिमुलस जो होता है वो नर्व एंडिंग के थ्रू जाएगा पोस्टीरियर पिट्यूटरी पे, वहाँ से ऑक्सीटोसिन रिलीज होगा, इजेक्शन ऑफ मिल्क हो जाएगा और बेबी को मिल्क मिल जाएगा। इसी तरीके से इसमें इंपॉर्टेंट याद रखने वाली बात क्या है, reflex is affected by the mother's emotion. अगर मदर रिलैक्स्ड है, कॉन्फिडेंट है तो मिल्क जो है अच्छे से इजैकुलेट होगा, इजेक्शन होगा उसका। और अगर मदर टेंस्ड है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है, तो हिंडर मिल्क फ्लो, मदर का मिल्क जो है प्रॉपरली फ्लो नहीं होगा, अच्छे से बेबी को फीड नहीं करा पाएगी। अब बेबी में रिफ्लेक्सेस हो गई दो, रूटिंग रिफ्लेक्स और सकिंग रिफ्लेक्स। रूटिंग रिफ्लेक्स क्या होती है? रूटिंग रिफ्लेक्स में जब आता है बेबी के निप्पल, जब मदर अपना निप्पल बेबी के माउथ के पास में लाएगी तो बेबी उसको अपने मुंह में रख लेगा, उसको ढूंढने की कोशिश करेगा और उसे मुंह में रख लेगा। सकिंग क्या होगा, जैसे ही मिल्क मुंह में आया उसको वो सक कर जाएगा, सक करना शुरू कर देगा। फिर दे रखा composition of breast milk. Breast milk में क्या क्या कंपोजिशन होता है? कोलोस्ट्रम होता है, ट्रांजिशनल मिल्क होता है, मैच्योर्ड मिल्क होता है। और फिर जो होता है इसमें कुछ और टर्म्स दिए गए हैं, जैसे कि प्री टर्म मिल्क हो गया, फोर मिल्क हो गया, हाइंड मिल्क हो गया। तो सबसे पहले जो होता है हमारा कोलेस्ट्रम बनता है। कोलेस्ट्रम क्या होता है? Secreted during initial three to four days after delivery. Delivery के तीन से चार दिन के अंदर ये सिक्रीट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ये कम क्वांटिटी में होता है, येलो और थिक होता है। लार्ज अमाउंट में इसमें एंटीबॉडीज़ होते हैं, इम्यूनोकॉम्पिटेंट सेल्स होते हैं। विटामिन इसमें कौन कौन से पाए जाते हैं? ए, डी, ई और के विटामिन इसमें पाए जाते हैं कोलेस्ट्रम में। फिर ट्रांजिशनल मिल्क की बारी है। जो कोलेस्ट्रम के बाद जो नेक्स्ट मिल्क मदर सिक्रीट करती है वो होता है ट्रांजिशनल मिल्क। ये क्या होता है? Secreted after three to four days until two weeks, दो हफ्ते तक, जो तीन से चार दिन के बाद दो हफ्ते तक मिल्क सिक्रेट होता है उसे ट्रांजिशनल मिल्क कहते हैं। इसमें इम्यूनोग्लोबुलिन्स और प्रोटीन कम होते हैं, फैट और शुगर का कंटेंट ज़्यादा होता है। फिर ट्रांजिशनल मिल्क के बाद जो अगला मिल्क सिक्रीट करती है मदर वो होता है matured milk. Matured milk follow the transitional milk. अब दे रखा है थिनर एंड वाटरी, एक तो ये पतला होता है और पान तरल होता है, वाटरी होता है, इसमें वाटर का कंटेंट ज़्यादा होता है, पर इसमें सारे न्यूट्रिएंट्स जो कि इसेंशियल हैं बच्चे की ग्रोथ के लिए वो सारे प्रेजेंट होते हैं। फिर दे रखा है pre term milk. Pre term milk क्या कहते हैं, किसे कहते हैं? डिलीवर्स बिफोर थर्टी सेवन वीक्स। जो बच्चा थर्टी सेवन वीक से पहले डिलीवर हुआ उसको जो मदर मिल्क फीड कराती है उसको प्री टर्म मिल्क कहते हैं। इसमें protein, sodium, iron, immunoglobulins, calories जितनी रिक्वायरमेंट है ये उसमें उस हिसाब से मिलती हैं। फिर आया फोर मिल्क। फोर मिल्क क्या होता है? Milk secreted at start of a feed. जैसे ही मदर स्टार्ट करती है फीड कराना तो जो मिल्क सिक्रीट होता है उसको बोलते हैं फोर मिल्क। फिर दे रखा है watery and rich in protein. ये वाटरी होता है, प्रोटीन में रिच होता है, शुगर्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं। Water that quenches the thirst of the baby. इतना पानी होता है कि बच्चे को प्यास नहीं लगती है, चाहे वो पानी पिए या ना पिए, पर उसको पानी की ज़रूरत नहीं है, नो नीड ऑफ वाटर। फिर है हाइंड मिल्क। हाइंड मिल्क क्या होता है? Come later towards the end of feed. जब मदर फीड करना बंद कर देती है तब जो मिल्क निकलता है उसे हाइंड मिल्क कहते हैं। इसमें फैट सबसे ज़्यादा होता है, एनर्जी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करता है, इसमें बेबी सटाइटी फील करता है।
फिर दे रखा है technique of breastfeeding, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पीडिया में भी पूछी जाती है और आपके ये गाइन ऑप्स में भी आती है। तो technique of breastfeeding क्या हो गया, तो पहले तो मदर की पोजीशन जानना ज़रूरी है और बेबी की पोजीशन जानना ज़रूरी है कि कैसा मदर होना चाहिए बैठे और कैसे बेबी बैठे। तो मदर पोजीशन क्या होगी, comfortable to her and baby, जो पोजीशन मदर को और बेबी को दोनों को कंफर्टेबल हो उस पोजीशन में बच्चे मदर फीड कराए। सिट और लाई, या तो वो बैठ के कराए या फिर लेट के कराए। जैसे कि यहाँ पे है मदर बैठ के करा रही है और इधर लेट के करा रही है, तो जो भी उसको पोजीशन कंफर्टेबल हो वो उस पोजीशन में करा सकती है। उसके बाद दे रखा है her back should be supported, उसकी बैक जो हो पीछे से जो बैक है वो सपोर्टेड होनी चाहिए। She should not lean on her baby, तो वो अपने बेबी के ऊपर लीन नहीं होनी चाहिए, मतलब कि एकदम से झुकी हुई नहीं होनी चाहिए। देखिए दोनों ही कंडीशन, तीन कंडीशन दिखा रखी है, तीनों में देख रखेंगे आप तो एक में भी मदर अपने बेबी के ऊपर लीन नहीं है। फिर दे रखा है position of the baby, baby की पोजीशन कैसी होनी चाहिए, पहली बात तो बेबी रैप्ड होना चाहिए प्रॉपरली एक क्लोथ में। तो आप ये देख सकते हैं कि दोनों ही कंडीशन में बेबी जो है वो क्लोथ में रैप है, ठीक है। ये देखिए, ये इसमें देखिए बेबी को फुल्ली रैप कर रखा है, इधर भी देखिए बेबी फुल्ली रैप है। तो रैप होना बच्चे का बहुत ज़रूरी है। फिर देखते हैं क्या होगा। फिर है baby's whole body supported, baby की पूरी बॉडी सपोर्टेड होनी चाहिए। Baby's head and body in a one line without any twist in the neck, baby की बॉडी और नेक एक लाइन में होनी चाहिए। देखिए मदर ने कैसे सपोर्ट करके उसे पकड़ा हुआ है, इधर देखिए तक पिल्लो का सपोर्ट लगा रखा है। तो क्या होगा, बेबी की बॉडी जो है वो सपोर्ट होनी चाहिए। Baby's body turn towards the mother, mother की तरफ को बॉडी टर्न होनी चाहिए। देखिए दोनों ही कंडीशन में बेबी की बॉडी देखिए मदर की टुवर्ड्स जो है टर्न है। इसमें भी देखिए बच्चा मदर की तरफ को मुंह करे हुए है, इसमें भी देखिए, तो तीनों ही कंडीशंस में देखिए बच्चे का मुंह क्या उधर होता है, मदर की तरफ को होता है। फिर दे रखा है baby's nose is at the level of nipple, nose कहाँ पे होगी, लेवल ऑफ निप्पल पे होगी, ठीक है। उसके बाद दे रखा है ये सारी पोजीशन क्या हो गई, बेबी की पोजीशंस हो गई, वो मदर की पोजीशन थी। उसके बाद आया अटैचमेंट, अटैचमेंट या लैचिंग। लैचिंग मतलब कैसे मदर, मदर का ब्रेस्ट और बच्चे का माउथ कैसे अटैच्ड होगा जो प्रॉपरली फीड कहलाएगा। तो आफ्टर प्रॉपर पोजीशनिंग, अब पोजीशनिंग होने के बाद क्या करेंगे, baby cheek is touched and that initiate the rooting reflex. जैसे ही बच्चे के चिक्स पे हम मदर के निप्पल को टच करेंगे वैसे ही वो रूटिंग रिफ्लेक्स स्टार्ट हो जाएगी, वैसे ही बच्चा तुरंत ढूंढना शुरू कर देगा कि मदर का निप्पल कहाँ है।
फिर उसके बाद क्या होगा, allow baby to open his mouth widely. पूरी तरीके से जब बेबी का मुंह खुल जाएगा तब मदर क्या करेगी, बेबी को लैचिंग मतलब अटैच करेगी अपना ब्रेस्ट पूरी तरीके से, और ये इंश्योर करे कि निप्पल जो हो प्रॉपरली उसके माउथ में हो। The most of the, of the areola are within baby's mouth, baby के माउथ में होना चाहिए। अब देखिए मोस्ट ऑफ द एरियोला, देखिए ज़्यादातर एरियोला जो है बेबी के कहाँ है, माउथ में है, ये देखिए ये, ठीक है। तो ये पूरा कवर कर रहा है, ये देखिए पूरा ऐसे करके, ये देखिए पूरा माउथ में ही है, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि ज़्यादातर एरियोला मदर के, मदर का जो है बेबी के माउथ में होना चाहिए, कवर करना चाहिए, इसको बोलेंगे प्रॉपर अटैचमेंट। फिर इंपॉर्टेंट थिंग क्या याद रखने के लिए है, it is important that the baby is brought on the mother's breast and mother should not lean on to the baby. ये इंपॉर्टेंट रखने की बात है कि बेबी को मदर के पास लाना है, ठीक है, मदर को बेबी के ऊपर नहीं लीन करना है, नहीं सब जाके करना है। तो यहाँ पे भी देखिए बेबी जो है मदर के पास में है, यहाँ पे देखिए मदर ने अपने बेबी को कैसे पकड़ रखा है। तो मदर का ही बेबी से, मदर को बेबी के पास लाना है, बे, म, मतलब मदर जो है बेबी के ऊपर नहीं जानी चाहिए, बेबी जो है मदर के पास ऐसे मदर सपोर्ट करके बेबी को पूरी तरीके से मिल्क का फीड कराए। तो ये हो गया हमारा आयुर्वेदा पोर्शन, और इसका सॉरी मॉडर्न पोर्शन ये हो गया। अब आयुर्वेदा पोर्शन हम जो है नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो ये सारी हो गई टेक्निक्स, ब्रेस्ट में फीड कैसे कराना है, ये सारा मॉडर्न का हो गया। अब हम आयुर्वेद इसका आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। Thank you for watching, और आप को अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.